हेलो फ्रेंड्स, मैं सौरभ पाठक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Saurabh education zone में। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा का STET सीरीज़ का दोस्तों आज हमारा दिसंबर 2016 का दोस्तों ये STET सीरीज़ का हमारा पहला क्वेश्चन इसमें आज है। दोस्तों देखिएगा, हम लोग फरवरी 2016 के सारे क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर के आए थे वो हमने कर लिए हैं दोस्तों। तो आज से हमारा दिसंबर 2016 का ये सीरीज स्टार्ट होने जा रही है, जिसमें दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन है, देखिएगा पहला क्वेश्चन इसमें क्या है, देखिएगा ध्यान से। दिया है, यदि दो भिन्नों का गुणनफल चौदह बटे पंद्रह तथा उनका भागफल पैंतीस बटे चौबीस हो तो इनमें से बड़ी भिन्न होगी या बड़ी भिन्न है। दोस्तों ये एक दो भिन्न हमको दी गई है, इनका गुणनफल चौदह बटे पंद्रह है और भागफल पैंतीस बटे चौबीस है दोस्तों, ठीक है। तो इनमें से हमको बताना है बड़ी भिन्न कौन सी है, ठीक है। तो ऑप्शन ए सात बटे आठ, ऑप्शन बी छः बटे सात, ऑप्शन सी सात बटे छः, ऑप्शन डी सात बटे चार। तो दोस्तों एकदम स्टेप बाय स्टेप हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं दोस्तों, एकदम इजी है दोस्तों, कैसे करना है आइए हम बताते हैं आपको, ठीक है। आइए शुरू करते हैं। पहले मान लेंगे, माना दो भिन्ने x और y हैं, ठीक है, ऐसे ही तो शुरू करेंगे। माना माना दो भिन्ने दो भिन्ने x और y हैं, ठीक, ये हमने मान लिया। अब प्रश्नानुसार दोस्तों, प्रश्नानुसार दोस्तों एकदम बेसिक से मैं बताता हूँ, एकदम एक भी स्टेप स्किप नहीं करता हूँ दोस्तों। ऐसे ऐसा इसलिए करता हूँ जिससे आपको एकदम समझ में आ जाए। जब आपको समझ में आ जाएगा तो एक दो स्टेप जो इसमें आ, मैं विस्तृत करके बताता हूँ वो आप स्किप कर करके भी जल्दी जल्दी अपना आंसर कर सकते हैं, लेकिन पहले आपको समझना है, इसलिए मैं ऐसा करता हूँ, ठीक है। तो प्रश्नानुसार गुणनफल चौदह बटे पंद्रह है भिन्नों का, तो x into y is equal to चौदह बटे पंद्रह, ठीक है। ये तो समीकरण एक बन गया। दो भिन्नों का गुणनफल चौदह बटे पंद्रह है, दो भिन्ने हमने x और y मान ली हैं, इनका गुणनफल x into y is equal to चौदह बटे पंद्रह। अब दूसरा देखिए, तथा उनका भागफल पैंतीस बटे चौबीस है, तो हम भागफल कर देंगे x upon y, x upon y is equal to पैंतीस बटे चौबीस, ठीक है। ये तो हमने गुणन, ये तो हमने गुणा कर दिया और ये हम भाग कर रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं इसमें दोस्तों, इसमें y का मान लिख, y का मान लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम तिरछा गुणा करेंगे ऐसे ऐसे, यहाँ इसका इसमें इसमें देखिएगा कैसे होता है, स्टेप बाय स्टेप बिना स्किप किए दोस्तों हम इसको आपको बता रहे हैं। तो ये हो गया चौबीस एक्स इज इक्वल टू पैंतीस वाई। अगर हमको y निकालना है तो y इधर लेके आएंगे, ठीक है। पैंतीस y is equal to चौबीस एक्स, तो y is equal to दोस्तों चौबीस एक्स अपान, यहाँ ये गुणा में है, यहाँ आएगा भाग में आ जाएगा पैंतीस, ठीक है। तो इसकी जगह दोस्तों आप इसको अपने मन से भी कर सकते हैं, ये तो मैं ऐसे बता दिया कि आप लोग जान लीजिए कि ये ऐसे चौबीस एक्स बटे पैंतीस कैसे आया। तो ये यहाँ पे लिख सकते हैं हम, या y is equal to चौबीस एक्स अपान पैंतीस, ये समीकरण दो बन गया दोस्तों, ठीक है। ये समझ में आ गया कैसे ये आया चौबीस एक्स बटे पैंतीस, यहाँ पे हमने किया है, ठीक है। अब समीकरण एक और दो बन गया। हम क्या करेंगे, y का मान, ये y का मान समीकरण एक में यहाँ रख देंगे, ठीक है। आइए कर देते हैं, y का मान, y का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक। जब हम y का, y का मान समीकरण एक में रखेंगे तो समीकरण एक पहले देखिए है क्या, x y is equal to चौदह बटे पंद्रह। अब हम मान रख देंगे, ये वाला मान यहाँ आके रख देंगे तो कितना हो गया, चौबीस एक्स इंटू चौबीस एक्स अपान पैंतीस इज इक्वल टू चौदह बटे पंद्रह। समझ में आ गया दोस्तों, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आगे देखिए, चौबीस x x x x square हो जाएगा, तो चौबीस एक्स स्क्वायर अपान पैंतीस इज इक्वल टू चौदह बटे पंद्रह। यहाँ तक आप, आपको यहाँ तक समझ में आया दोस्तों, चौबीस एक्स स्क्वायर बटे पैंतीस बराबर चौदह बटे पंद्रह कैसे आ गया, आप समझ, समझ गए होंगे। अब क्या करेंगे हम, वही तरीका तिरछा गुणा कर लेंगे, ठीक है, इसका इसमें, इसका इसमें, ठीक है। तो जब हम तिरछा गुणा करेंगे तो चौबीस एक्स स्क्वायर इंटू पंद्रह इज इक्वल टू पैंतीस गुणे चौदह, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, इसको ये पंद्रह है इसको इधर भेज देंगे, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा एकदम बिना स्किप किए। तो चौबीस x square is equal to पैंतीस गुणे चौदह बटे, यहाँ ये गुणा में है, यहाँ आएगा दोस्तों बटे में हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह, ठीक, ये समझ में आया, ठीक। अब एक्स स्क्वायर बराबर इस चौबीस को भी इधर भेज देंगे, तो x square is equal to, x square is equal to पैंतीस गुणे चौदह बटे, दोस्तों ये पंद्रह पहले से है गुणे, यहाँ पे ये चौबीस गुणा में है इस तरफ, ठीक है, इधर आएगा ये भी भाग में हो जाएगा, नीचे चला जाएगा, ठीक है, ये आएगा चौबीस, ठीक, यहाँ तक समझ में आया, ठीक दोस्तों। X square is equal to पैंतीस गुणे चौदह बटे पंद्रह गुणे चौबीस, ठीक है, आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसको काट सकते हैं, ठीक है, इसको काट देंगे, ठीक। तो ये कैसे कट जाएगा, पाँच से कट जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच सत्ते पैंतीस, और ये दो सत चौदह और बारह दूनी चौबीस, ठीक है। तो ये कितना हो गया, सात सते उनचास बटे बारह तिहाई छत्तीस, तो x square is equal to उनचास बटे छत्तीस, तो x बराबर सात बटे छः, ठीक है, ये तो x का मान आ गया। अब हम क्या करेंगे, x का मान समीकरण दो में रख देंगे दोस्तों, ठीक है। आइए देखते हैं, x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, तो हमारा समीकरण दो क्या था दोस्तों, y is equal to चौबीस एक्स अपान पैंतीस, यही तो था। तो x का मान यहाँ रख देंगे हम लाके, तो कितना हो जाएगा, x का जब हम मान रखेंगे तो चौबीस बटे पैंतीस गुणे x का मान सात बटे छः है, ठीक। तो हम इसको काट देंगे आराम से, ठीक, इसको हम काट सकते हैं, सात पच्चे, सात पच्चे पैंतीस, ठीक है, और छः चौके चौबीस, ठीक, ये चार बटे पाँच आ गया। y is equal to चार बटे पाँच आ गया। ठीक है, अब इन दोनों भिन्नों में हमसे बड़ी भिन्न पूछा है तो x कितना आया है, x is equal to सात बटे छः और y is equal to चार बटे पाँच। तो दोस्तों इन दोनों भिन्नों में ये वाली भिन्न बड़ी है, x वाली सात बटे छः जो आई है ये दोस्तों बड़ी है, तो ये हो जाएगा बड़ी भिन्न इन दोनों में सात बटे छः बड़ी हो जाएगी। ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, समझ में आया होगा दोस्तों, हो सक आप लोग एकदम इजी वे में समझ गए होंगे दोस्तों। दोस्तों इसमें सी वाला ऑप्शन सात बटे छः भिन्न वाला बड़ा हो बड़ा है, ये सही हो जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आई होप मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी करिए और ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं फिर एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। और मेरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों थैंक यू सो मच.